नमस्कार दुस्तू, स्वागत छे आप सर्वनों तमारी पोतानी यूटूब चैनल ओशन कोचिंग क्लासिस पर मित्रो आजे आपडे धोर्ण पांच नी हिंदी विशैनी जे प्रथम सत्रांध परिक्ष्या ओक्टोबर बे जार चोविश आवि रही शे तेनु समपूर्ण सॉल्यूशन एटलेके मोश्ट आइमपी प्रश्ण पत्रानु समपूर्ण सॉल्यूशन आपडे आ विडियो नी अंदर जोवाना छे मित्रो आपणियां चेनल उपर धुर्ण पांच ना दरेक विशाई ना जे मोश्ट आइमपी प्रश्ण पत्र छे तेना संपूर्ण सॉल्यूशन ना विडियो ने पीडिएफ मुखाई जुक्या शा अन्य आजे प्रश्ण पत्र छे तमारी ब्लूप्रिंट प्रमाने अन्य तमारी जे अध्यन निश्पतिवो शे प्रमाने अपड़े तमारी एकम कसोटीवो गया वर्ष्ण प्रश्ण पत्र अने स्वाध्यन पुथी मां थी जे मोश्ट आइमपी प्रश्णों चे ते लिद्यला शा तो जरूर्थी आजी प्रश्ण पत्र छे तेनी पीडिएफ मे विशे इंडी प्रथम सत्रांद परिक्षा ओक्टोबर बेजार चोविश नों समपुर्ण सॉल्यूशन प्रश्ण नमबर एक निम्न लिखित प्रश्णों के उत्तर एक वाक्य में लिखिये किन ही पांच जेना कुल पांच मांक्ष पेलोस्वाल ननहा राही रास्ते पर क से चलेगा तो ज्वाबाव शेननहा राही रास्ते पर निडर होकर सिना तान कर चलेगा किन ही चार पक्षियों के नाम लिखिये चार पक्षियों के नाम तुता मोर गरया और कोयल तरी जो यातायात के साधनों के नाम लिखिये यातायात के साधनों में बेल गाड़ी साइक केल तांगा ओटो रिक्षा आधी है चोथो सवाल सूरज निकलने पर पक्षी क्या कर रहे हैं तो सूरज निकलने पर पक्षी दाना चुगने के लिए निकल पड़े हैं बाच्वों सवाल चेडिया घर की सेर के लिए कौन-कौन आये थे तो जवाबावशे चेडिया घर की से के लिए गीता और उसके दादा जी आये थे छठो सवाल रसोई घर में कौन कौन से वर्तन है तो रसोई घर में मटका थालिया डिबा चम्मच डलिया जहार कूकर गिलास केतली आधी वर्तन है त्यार पशेश प्रश्ण नंबर बे निम्ना लिखित अंको को शब्द में लिख मित्रो धोर्ण त्रणथी आंट नी आजे प्रथम सत्रांध परिक्षा बेजर चोश पचेश छे तेना माटे खास उपियोगी एवा मोश्ट आएंपी ब्लू प्रिंट प्रमाणेना आजे प्रश्ण पत्र शे रेडी टू प्रिंट फॉर्म ने अंदर तमने मले जशे अन तमने नंबर आपेलो शे नंबर उपर कॉंटेक कर याने तमे पीडियाप सीदी वाटसप पर मंगा भी शको छो अथवा तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स ने अंदर लिंक पणा पेली शे लिंक उपर क्लिक करीने पण तमें मेल भी शको त्यार बचे शे प्रश्ण न खाली जग्या लड़के ने लड़ू दिया तो जोब आउशे उस त्यार बची शे प्रश्ण नंबर चार नीमन लिखित वाक्यों का मात्रू भाषा में अनुवाद करके लिखिये किन ही दो जेना कुल बे माक्षा पेल वाक्य कमल हमारा रास्टी या फूल है तो यहनू ग जो जंगल में बहुत सारे पेड़ दिखाई दे रहे हैं उनमें से एक पेड़ पर बंदर है यहां यह बहता हुआ जरना भी है उसके एक किनारे लंबी गरदन वाला जिराफ और दूसरे किनारे आसी खड़ा है शेर पत्थर के पिशे चिप कर बेठा है हीरन पानी पी रहे है बतक पानी में तेर रही है जंगल में हरी घास भी दिखाई दे रही है अरी घास पर खरगोश बेठा है आकाश में पक्षी उड़ रहे है यह जंगल का द्रश्य बड़ा अमन मोहक है त्यार बचीचे प्रश्ण नमबर चो और निमना लिखी तरे खांकित शब्दों का लिंग परिवर्तनकर के वाक्य फिसे लिख येकिन ही दो जना कुल चार माक्षा जंगल में मोर नी नाच रही है तो मोर नी नुथशे मोर जंगल में मोर नाच रहा है तालाब में हाथी नहा रहा है तो आथी नुथशे हथी नी तो तालाब में हथी नहा रही है पिंजरे म उड़ती क्यों है टेबल पर पुस्तक है तो टेबल पर पुस्तक है है चरवा है के हाथ में क्या है तो चरवा है के हाथ में क्या है या हाथों में आऊ शे त्यार बची छे प्रश्ण नंबर साथ और निम्न लिखे च शब्दों के समानार्थी शब्द लिख कर वाक्य में प् प्रूथवी नू समानर्सी थशे धरा वाक्य बन्षे बारिश के बाद धरा की महक मन को ताजगी देती है नेत्र नू थशे आंखे वाक्य बन्षे उसकी आंखे बहुत सुंदर है सुखा सुखा नू विरुधार्सी थशे गिला वाक्य बन्षे मुझे बन्षे मुझे बन्षे मुझे लगा की छूटी बच्ची के कपड़े गिले हो गए त्यार बचे शे प्रश्ण नंबर आँठ निमन लखित किसी एक विशवई पर आँठ वाक्य में निबन्षे में बन्षे मेरा परीचे तो यह तमें जो शेगोशों मेरा परीचे निबन्धा पड़े आरेते लखी शे के मेरा नाम आदर्श है में पांचवीक अक्षा का चाता हूँ में बार वर्श का हूँ में दिल्ली में रहता हूँ मेरा गर्ण नजफ गड में है मेरे पिता जी का नाम सर्वेद है, मेरे पिता जी गाड़ी चलाते है, मेरी माता जी का नाम पुझा देवी है, मेरी माता जी गुरुहीनी है, मेरा एक भाई है, मेरे भाई का नाम प्रिंस है, मैं सेडियेम पब्लिक स्कूल में पढ़ता हूँ, मुझे सभी विशेव में अच एजिनियर बनना चाहता हूँ मैं अपने से बड़े कासन मान करता हूँ त्यार पशी बीजुचे मेरी पाट शाला मेरी पाट शाला का नम सरस्वती विद्विधियां मंदिर है यह एक आधर्श पाट शाला है मेरी पाटशाला में कक्षा पहली से लेकर दसवी तक के छात्र पढ़ते है मेरी पाटशाला बहुत ही सुन्दर और बड़ी है हर कक्षा के लिए अलग-अलग कमरा है हर कमरा स्वच और हवादार है मेरी पाटशाला कई सुक सुविधाय उपलब्द है जैसे स्वच पिने का पानी, लाइब्रेरी, खेल कामेदान, कम्प्यूटर लिब, स्मार्ट क्लासरूम, पर्योग शाला सो चाले आदी त्रीजू, मेरा गाउ, तो मेरे गाउ का नाम जनकपूर है, मेरा गाउ छोटा है, इसमें बस्ती भी करीब 700 लोगों की है मेरे गाउ में विविद जाती धर्म और अलग-अलग वैवसाईवा ले लोग रहते हैं, वे सब मिल जूल कर रहते हैं, मेरे गाउ में एक चोटा सा बाजार है, एक पाटशाला और एक अस्पताल है, पाटशाला के पास ग्राम पंचायद है, ग्राम पंचायद गाउ की सुव विशयनु आजे मोश्ट्याइम बी प्रश्ण पत्र चे पूर्णा करिया छे फरीमलिश्व आपड़े एक नवा विशयना धूरण पांच ना प्रथम सत्रांध परिक्षा बेज आर चो विश ना मोश्ट्याइम प्रश्ण पत्र ना समपूर्ण सॉल्यूशन साथे मित्रो आपडिया चेनल उपर धोरण पांच ना दरेक विशाई ना जे मोश्ट टाइम भी प्रश्ण बत्र छे तेना संपूर्ण सोल्यूशन ना वीडियो ने पीडियेफ मुखाई चुक्या शा आ वीडियो ने पीडियेफ नोब्यास करवा माटेनी लिंक तमने नीचे डिस्क्रि स्क्रिप्शिन बॉक्स ने अंदर माली जशे ज़रूर सी तेना आप्यास करी ले जो वीडियो पसंद आयों तो लाइक करवानू तमारा मित्रों साथे शेर करवानू भूल शो नहीं